हाय फ्रेंड्स, आज फिर एक नए वीडियो के साथ आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करता हूँ। आज इस वीडियो के ज़रिए मैं आप सभी को एक ऐसा homemade feed के बारे में बताने वाला हूँ जो है तो बहुत ही सस्ता, बहुत नहीं दोस्तों, सबसे सस्ता, लेकिन बहुत ही अच्छा फीड है और ये कमर्शियल फार्मिंग के लिए फ़ायदेमंद भी है क्योंकि बहुत ही कम पैसे पर ही हम इस फीड का इंतज़ाम कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करें आज का वीडियो। दोस्तों ये वीडियो पर आप लोग गौर से देखिए, ये है धान का भूसी, यानी इसे कूड़ा भी कहा जाता है। तो दोस्तों हम सभी को पता है कि धान का भूसी जो है उस पर छोटा-छोटा चावल का टुकड़ा भी होता है और ख़ास तौर पे जो धान का जो आपका बाहरी छिलका होता है उस पर काफ़ी सारा कैल्शियम भी होते हैं, ऐसा एक एक्सपर्ट ने मुझे बताया था और ये बहुत ही हद तक सही भी है क्योंकि अगर आप गूगल सर्च करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये एक न्यूट्रिशनल फूड है Poultry के लिए। अब यकीन नहीं है तो आप आराम से जाके गूगल पे सर्च करके देख लीजिए, ये एक न्यूट्रिशनल फूड है। तो देखिए इसे पानी में मिलाकर इस तरह से आप अपने चूजे को, अपने बड़े बत्तख को, मुर्गियों को आराम से दे सकते हैं। और सबसे जो इस फीड का सबसे फ़ायदा यही है कि इस फीड का दाम जो है बहुत ही कम होता है, यानी लगभग हमारे असम में तो फ़िलहाल सात या आठ रुपए के बीच ही है। तो कभी कभार बाढ़ के टाइम पर थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है, दस बारह तक हो जाता है, लेकिन अभी तो सात रुपया है। तो देखिए सात रुपये में हमें एक किलो फीड मिलता है। तो एक किलो फीड में अगर हम आधा किलो, आधा लीटर भी पानी डाल दे तो फीड हो जाता है डेढ़ किलो का, या शायद उससे भी ज़्यादा। तो देखिए सात रुपये में हमें तकरीबन डेढ़ किलो से पौने दो किलो तक फीड मिल जाता है। दोस्तों अगर हम बात करें कमर्शियल फार्मिंग की तो उस पर एक बात ज़रूर गौर करने वाली होता है कि मान लीजिए मैं सुबह को, दोपहर को और शाम को जो है खाना देता हूँ, मेरा बतख हो, मुर्गी हो, जो भी हो, तो ये जो फीड है ना, ये फीड हम तीनों टाइम नहीं दे सकते क्योंकि इस पर न्यूट्रिशन होता है लेकिन सभी न्यूट्रिशन पूरा पौष्टिक तत्व तो नहीं होता। तो इसलिए इसे सिर्फ हमें एक ही बार देना है। अगर आप सवेरे दोगे कोई बात नहीं, तो दोपहर और शाम को हमको इसे नहीं देना। अगर हम दोपहर को देंगे तो सुबह और शाम को नहीं देना। कहने का मतलब यही होता है कि हमें इस फीड का इस्तेमाल सिर्फ एक ही बार करना है दिन में, तो उसके अगले दिन आप आराम से कर सकते हैं, उसके अगले दिन फिर एक बार कर सकते हैं। तो इस तरह से इस फीड का हमें इस्तेमाल करना है। तो अगर हम तीनों टाइम इस फीड को खिला दे तो क्या होगा कि इस पर जो जितना भी न्यूट्रिशन है वो तो मिलेगा, लेकिन यहाँ अगर हम बात करें कि कुछ मिनरल्स की, कुछ विटामिन्स की जो इस फीड में नहीं होता तो उसका कमी तो रह जाएगा, जिससे बत्तख को, मुर्गी को कुछ नुकसान भी हो सकता है या ग्रोथ पर थोड़ा जो है कहीं ना कहीं रुकावट भी बन सकता है।
तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि ये फ़ीड भी आप एक ही टाइम दीजिए, 24 घंटे में एक ही टाइम दीजिए और बाकी दो टाइम आप अलग से दीजिए। तो वो आपके ऊपर जाता है कि आप कितना न्यूट्रिशनल फूड जो है वो एफर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए आप एक रिसर्च कीजिए, रिसर्च करने के बाद एक लिस्ट तैयार कीजिए। जब अंडे देने का टाइम हो जाए तब थोड़ा ज़्यादा आपको फीड का ध्यान देना पड़ेगा ताकि कैल्शियम विटामिन्स पूरा का पूरा मिले। दोस्तों, हमारे असम में जितना भी बतख का बड़ा बड़ा फार्म है तो वो लोग इस बात को छुपाते हैं, लेकिन हकीकत यही है कि इस फीड का बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही बताया इस फीड का जो दाम है वो बहुत सबसे ज़्यादा कम होता है और इसीलिए आपका फिनेंशियली बहुत ज़्यादा पैसा भी हमारा जो है वो आपका बच जाता है। तो मैंने भी 2016 पर जब बहुत बड़ा बतख का फार्म स्टार्ट किया था तो इस फीड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया था, तो इससे कुछ भी दिक्कत नहीं होता। लेकिन मैं यही आपको सजेस्ट करूँगा कि तीन टाइम में से आप एक ही टाइम इस फीड का इस्तेमाल कर सकते हैं, बाकी दो टाइम आप दूसरा फीड का इस्तेमाल कीजिए, तभी हमारे जो चिड़िया है, बतख हो या मुर्गी हो या आपका जो भी हो, तो पूरा का पूरा न्यूट्रिशन मिलेगा। और ये फीड जो है ये मुर्गी के लिए भी हम आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं, कि इसकी इसमें मैंने पहले भी बताया कि चावल भी होता है, चावल का टुकड़ा भी बहुत ज़्यादा होता है, तो ये एक तरफ से आपका कार्बोहाइड्रेट का सोर्स होता है और ऊपर से ये जो भूसी है ये तो आपका कैल्शियम का भी सोर्स बहुत ज़्यादा होता है, इसमें कैल्शियम। तो आराम से हम मुर्गी के लिए भी इस फीड के इस्तेमाल कर सकते हैं। बातों ही बातों में कब वीडियो ख़त्म हो गया पता ही नहीं चला। खैर जो भी हो, तो मैं आप सभी को यही सलाह देना चाहता हूँ कि तीन टाइम में से आप एक टाइम इस फीड का इस्तेमाल कीजिए, इससे आपका बहुत ही ज़्यादा पैसा आराम से बचत होगी। तो ये देखिए मैंने जितना भी फीड दिया था पूरा का पूरा ख़त्म हो चुका है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे एक लाइक ज़रूर कीजिए और अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।